अस्सलाम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तुलबा व तलबात, एक बार फिर से इस्तकबाल है आपका जेड के Digital School में। आज हम देखेंगे टीईटी एग्ज़ाम का 2013 का पेपर सॉल्यूशन। अज़ीज़ साथियों, 2013 से लेकर अब तक के जितने पेपर हुए हैं तमाम सॉल्यूशन आपको हमारे इस चैनल पे मिलेंगे। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। दर्ज़ैल इक़्तिबास का बगौर मुताला कीजिए और दिए गए सवालात के चार मुतबादिल से सही मुतबादिल की निशानदेही कीजिए। जामिया अज़हर और जामिअतुल अज़हर दो मुख्तलिफ़ इदारे हैं। जामिया अज़हर मस्जिद है जिसकी तामीर तीन सौ इकसठ हिजरी में मुअज़्ज़ुल्लाह के गुलाम जौहरुल कातिब ने उस वक्त की जब उसने काहिरा आबाद किया। इस एतबार से ये काहिरा की सबसे कदीम मस्जिद है और इसकी तामीर में एक ऐसा तिलिस्म रख दिया गया कि इसमें कोई परिंदा, मकड़ी या कबूतर वगैरह नहीं रह सकता। इस ज़माने के दस्तूर के मुताबिक दर्स व मुदर्रिस के हलके कायम हुए। यहाँ की तालीम की इतनी शोहरत हुई कि दूर दराज मुल्कों से यहाँ आने लगे। अजीज़ साथियों, अब इस पे सवालात देखते हैं कि जामा अज़हर की तामीर किसने की। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन नंबर दो सही है, यहाँ पर जवाहरुल कातिब ने। मुतअद्दिद उलूम की तदरीस के लिए किस इदारे की बुनियाद पड़ी? तो प्यारे बच्चों, यहाँ पे भी ऑप्शन नंबर दो सही है, जामतुल अज़हर। सवाल नंबर तीन, किस वजह से मस्जिद में कोई परिंदा या मकड़ी या कबूतर नहीं रह सकता? तो तिलिस्म की वजह से। अगला सवाल, मुतअद्दिद क्या है? तो शोबेजात। आइए प्यारे बच्चों आगे देखते हैं। दिए गए मुतबादलात में से तीन मुअद्दर गलत है, सही लफ्ज़ मुसद्दिर है। वो लफ्ज़ जो किसी इस्म की जगह इस्तेमाल होता है क्या कहलाता है? तो ज़मीर, उसे कहा जाता है ज़मीर। अगला सवाल, जमाल अमजद किसकी सानिया उम्री है? अजीज़ साथियों, ये है अमजद हैदर आबादी की, अमजद हैदर आबादी। ऑप्शन नंबर चार सही है यहाँ पर। अगला सवाल देखते हैं, तीस परवाने शमे रिसालत के किसकी तसनीफ़ है? तालिब हाशमी, सही जवाब है तालिब हाशमी। प्यारे बच्चों, अजीज़ असातिज़ा कराम, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। आप Digital School एंड्रॉयड ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं, ये भी बिल्कुल फ्री है। राजेंद्र सिंह बेदी की सन विलादत क्या है? सन 1915। फलाहत के मानी खेती बाड़ी करना। अगला सवाल है, नज़ीर अकबर आबादी का असली नाम बताइए। वली मोहम्मद।
अज़ीज़ दोस्तों, हम देख रहे हैं 2013 का टीईटी एग्ज़ाम का board paper solution. आइए आगे देखते हैं। अगला सवाल आपके सामने है। सवाल इस तरह से है, नज़ीर अकबर आबादी का असली नाम बताइए। तो वली मोहम्मद, नज़ीर अकबर आबादी का असली नाम है वली मोहम्मद। इससे पहले हमने देखे थे फलाहत के मानी खेतीबाड़ी करना। अजीज़ दोस्तों, अगला सवाल है, शहर यार को कौन सा इनाम मिला? ये चालीसवां सवाल है, शहर यार को कौन सा इनाम मिला था? ऑप्शन नंबर चार इसका सही है, ज्ञानपीठ अवार्ड मिला था। आगे बढ़ते हैं और बयालीसवां सवाल देखते हैं, शमसुल उलमा किसे कहा जाता है? ये अक्सर पूछा जाता है, ध्यान में रखिए, अल्ताफ़ हुसैन हाली। जवाब है अल्ताफ़ हुसैन हाली। अगला सवाल आपके सामने, हाकिम की जमा हुक्काम। हाकिम की जमा हुक्काम, पहला ऑप्शन यहाँ पर सही है। अफराद की ज़िद, अफराद की ज़िद यहाँ पर पूछा गया है तो कामयाब। देखिए यहाँ पर मुरब्बी की तानीस मुरब्बिया। दर्जेल से किस लफ्ज़ के आगे खैर लगाने से वो बामाने साबका बन जाए? तो देखिए यहाँ पे जवाब है ख्वा, खैर ख्वा, खैर ख्वा। शेर की सनत पहचानिए। अदब से ही इंसान इंसान है, अदब जो न सीखे वह हैवान है। तो इसमें इंसान और हैवान ये एक दूसरे की ज़िद है, इसलिए ये है सनत तज़ाद, सनत तज़ाद। आगे देखते हैं, मुहावरे के माने बताइए। सुरखरू होना यानी कामयाब होना। उनचास देखिए, जुमले में अलामत औकाफ पहचानिए। काश मैं परिंदा होता, तो इसमें काश के बाद यहाँ पे देखिए फजा निशान है, उससे पहले वावेन है और फिर आखिर में ख़त्मा, यानी वावेन फजा निशान और ख़त्मा। अब यहाँ पे देखिए, ये हमको यहाँ पे अशार यहाँ पे कुछ मुकम्मल करने हैं। आदमियत का सबक भूल रही है, आदमियत का सबक भूल रही है दुनिया। तो इसका अगला मिसरा है, ये सबक अज सरे नौ उसको पढ़ाया जाए। अज सरे नौ यानी नए सिरे से, नए सिरे से ये सबक पढ़ाना है। वो जुमला जिसमें हैरत, अफसोस, खुशी, ख्वाहिश या गम का इजहार होता है उसे क्या कहते हैं? तो उसे इस फ़जाइया जुमला कहते हैं। उसके बाद वो जुमला जिसमें सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात मुबारका, सीरत पाक को बयान किया जाता है उसे क्या कहते हैं? तो नात कहते हैं।
ये देखिए, नात यहाँ पर सही ऑप्शन है। मुखम्मस के हर बंद में कितने मिसरे होते हैं? तो प्यारे बच्चों, पांच मिसरे होते हैं, इसमें पांच मिसरे होते हैं। अगला सवाल आपके सामने है, वो लफ्ज़ जो किसी लफ्ज़ या इसम ज़मीर का किसी दूसरे से रिश्ता या ताल्लुक़ ज़ाहिर करे उसे क्या कहते हैं? तो उसे हुर्फ़ जार कहते हैं, हुर्फ़ जार। दर्ज ज़ैल में से क्या कसीदे का जुज़ नहीं है? तो गुरेज़, मदा और हुस्न तालिब या हुस्न तलब, तो ये तो इसके हिस्से हैं और यहाँ पे सरापा इसका हिस्सा नहीं है। रूप किसकी रुबाइयों का मजमुआ है? तो फिराक गोरखपुरी, फिराक गोरखपुरी ऑप्शन नंबर तीन। अब यहाँ पे दर्ज अशार का मुताला कीजिए और दिए गए सवालात के चार मुतबादिल यहाँ पे हमको इसमें से तलाश करना है, चार मुतबादिल में से। तो चलिए अब हम इसको पढ़ते हैं।